क्या राजनीतिक तौर पर फिल्मी सितारों का इस्तेमाल हो रहा है सुशांत सिंग राजपूत केस में क्या बॉलिवूर्ट दो हिस्तों में बढ़ गया एक बीजेपी के साथ और एक कॉंग्रेस और उसके सहियोग्यों के साथ सुनमाजन क्या इस्तेमाल हो रहा है कंगनार अनौत का बोलेगा रोहिची एक चीज तो बहुती स्पष्ट है कि ये सिर्फ महराष्टर में नहीं होता है स्टेट की इंटरफेरेंस पुलीस के साथ होती है अगर हमारे पॉलिटेशन्स पॉलिस के साथ इंटरफेरेंस नहीं करें तो ज्यादा तर हमारे जो पॉलिटेशन्स है वो सब जेल के अंदर होंगे क्योंकि सब के खिलाफ सेंकडों मुकदमे दर्ज होते हैं दूसरी बात ये सस्पिशन कहां से उठता है क्योंकि कंगना जी जो है सिर्फ सोशल मीडिया पर कुछ कह देने से कोई चीज साबित तो नहीं हो जाती अगर आपको सचने लगता है कि कुछ लोग ड्रग्स लेते हैं या मुंबई पुलीस से उनको खत्रा है तो आपको आप पुलीस के उनके पास ओप्शन क्या रह जाता है तो अब क्या कंगना जी के लिए इंडिन आमी आ के उनको प्रोटेक्शन देगी या दूसरी बात ये कि आपने आपको पूरी आजादी होती है लोग तंत्र में आप किसी पे भी सवाल उठा सकती हैं नेता पुलीस कोई भी प्रशंसा करें बात जी है कि वॉलिवुट की वज़ा से बहुत सारे लोग है दुनिया भर में जो इंडिया को जानते हैं तो आप ये कह दें कि मुंबई जो है वो पाकिसान अधिकृत कश्मीर की तरह है ये कहां से सही है जाने वाले तो पी ओके भी होके आ गए जिनोंने सर्जिकल स्ट्राइक करनी थी वो तो वहां भी हो गया गए तो अगर आपको इतना जादा किसी चीज़ से परेशानी है तो आप कोट में केस करें या आप एक मुंबई पुलीस को रिटन में कम्प्लेंट दें सोशल मीडिया पर ट्राइल से लाने से क्या होगा है आपने द देंगल में तो इस जूम आइडी के जरी आप हमसे कनेक कर सकते हैं कुछी मिन्टों के बाद हम आप लोगों की बात सुनेंगे इस मुद्दे पर आपको अपनी क्या राय देनी है आप कंगना के साथ हैं आपको कंगना की बात में दम लगता है या पिर नहीं लगता देखिए पहली बात तो आपने जो उठाई की मुंबई पुलीस पे भरोसा क्यों नहीं तो रोहिज जी कंगना जी ने क्या गलत बात कही उन्होंने एक बात कही उस पे उन्हें धंकी दी जा रही है कि मुंबई मत आओ अभी कहा जा रहा था नहीं नहीं संजेर आओ तो पहली बोलूँगा कोई बात नहीं इतने सीधे है ये अरे इंच टेप लेके ये सुशान सिंग राजपूत और कंग्डा रनौत की हैसियत को जो है ना पराए है कभी शिवसेना ने इंच टेप लेके अपनी हैसियत को ना पाए अगारी में पीछवाडे में रहने के बाद क्यों घडबंदन किया है इनकी सोनिया सेना की ऐमोकात है और बाला साहब ठाके श्रदे बाला साथ ठाके ने क्या कहाता कONGRES से जाने से बैतर है कONGRES के साथ जाने से बैतर है मैं अपनी दुकान बंद कर लूं तो यह होते कौन है बेजे पी और जेडी उपे सवाल उटाए अब मुंबई पुलीस पे क्यों नहीं विश्वास होता मैं बता दू पहली बात 66 दिन तक जो F.I.R. नहीं कर पाई सुशान सिंग राजपूत के परिवार के साथ नहीं खड़ी हो पाई रिया चक्रवर्ती जो पहली एक्यूज है प्रतम एक्यूज उसको सेक्यूरिटी दे रही है वो मिनिस्टर कह रहा है यह सुसाइट केस है पहले ही दिन तो उन पे कौन विश्वास करेगा ठीक है अब व्यक्ति के अज़ादी में कल को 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 यह भी कह सकता है कि गौरब भाटिया का ड्रग टेस्ट कराओ या नासर अब्दुल्ला का ड्रग टेस्ट कराओ क्योंकि स्क्रीन पर देखके मुझे लगता है कि साविया ड्रग एडिक्त है सुनिये सुनिये क्यों नहीं कह सकता नवस्कार मैं हूं अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यू ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना करना वेलेट